नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और देखिए साथियों, जैसा कि आपको पता है, आपके जो लेखपाल के डीवी हैं वो आपके रनिंग में चल रहे हैं और ये जो आपके लेखपाल के डीवी थे वो 19 तारीख से स्टार्ट हुए थे और 30 नवंबर तक आपके लेखपाल के डीवी को कराया जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकेंगे कि यहाँ पे जो कुछ कैंडिडेट्स की यहाँ पे कमी पड़ रही थी, तो उसी के लिए यहाँ पे जो सेकंड कट ऑफ है वो आपकी जारी की गई है। तो इसमें किन किन कैटेगरीज के कैंडिडेट्स की यहाँ पे कट ऑफ को जारी किया गया है उसके बारे में पूरी जानकारी देंगे और इसके बारे में जो ऑफिशियल नोटिस है जिसमें दी गई जानकारी के हिसाब से हम आपको पूरी जानकारी यहाँ पे देंगे और सही और सटीक इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। इसे ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर के आप चेक कर सकते हो। ऐसे ही अपडेट्स मैं आपको हमेशा देता रहा हूँ। आप जितने भी लोग हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं उनको ये चीज़ पता है। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा और कोई भी जो नया कैंडिडेट्स आता है उस चैनल से जुड़ जाइएगा, क्योंकि यहाँ पे इस चैनल पर आपको ऐसे ही अपडेट्स मिलते रहते हैं। तो चलिए चलते हैं, आपको ऑफिशियल नोटिस दिखाते हैं, उसको मैं एक्सप्लेन करता हूं कि आपके किस कैटेगरी में कितने कैंडिडेट्स को यहाँ पे एडिशनल रिजल्ट उनका जारी किया गया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए साथियों, आप यहाँ पे देख सकते हो ये आपका ऑफिशियल नोटिस है जिसे जा करके आप ऑफिशियल वेबसाइट से यहाँ पे जा करके चेकआउट कर सकते हो। तो 20 नवंबर 2023 ये आपकी आज की डेट है, आप यहाँ पे देख सकते हो। इसमें आवश्यक सूचना के बारे में बात की गई है। तो पहले ये पहले वाली इन्फॉर्मेशन के बारे में बात कर रहे हैं कि यहाँ पर जो जो कैंडिडेट्स डीवी के लिए बुलाए गए थे वो सत्ताईस हज़ार पाँच सौ पचपन कैंडिडेट्स, चार सौ पचपन कैंडिडेट्स बुलाए गए थे, जिसमें से बाईस कैंडिडेट्स को यहाँ पे छोड़ दिया गया था। तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स थे कितने, सत्ताईस हज़ार चार सौ तैंतीस कैंडिडेट्स बुलाए गए थे। और यहाँ पे पोस्ट कितनी है, तो पोस्ट आपको पता है आठ हज़ार पिचासी आपकी पोस्ट है, जिसके लिए जो आपका आपका लेखपाल का डीवी स्टार्ट हुआ था वो उन्नीस नौ दो हज़ार तेईस से और तीस ग्यारह दो हज़ार तेईस तक आपके लेखपाल के डीवी को यहाँ पे कराना था। तो यहाँ पर आपका ये ये चल भी रहा है करंट में, तो कार्यालय में आयोजित किया जा रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे यहाँ से आपकी जो नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ से आपकी बनती है, तो इसे पूरा एक्सप्लेन करते हैं। ये प्रीवियस का नॉलेज तो मैं आपको पहले से ही दे चुका था, इसके बारे में आपको पता भी होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ उक्त अर्हता अभिलेख परीक्षण में, यानी जो डीवी के डीवी के लिए के अंतर्गत लंबवत क्षेत्र आरक्षण। तो यहाँ पे पहली कैटेगरी देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ अनुसूचित जनजाति, तो अनुसूचित जनजाति स्वतंत्रता सेनानी, ठीक है, स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित और भूतपूर्व सैनिक तथा महिलाओं के। तो यहाँ पर कितने कितने कैंडिडेट्स की यहाँ पे देखो कैटेगरी की जारी की गई है, तो अनुसूचित जनजाति के और यहाँ पे स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित और भूतपूर्व सैनिक महिलाओं की यहाँ पे जो कट ऑफ है उसको यहाँ पे जारी किया गया। देखिए पदों के सापेक्ष उक्त श्रेणी के अभ्यर्थियों की संभावित कमी, यानी क्या करी गई है, संभावित यहाँ पे कमी को आ, कमी ऐसा लगा है यानी कि कमी हो रही है, इसलिए यहाँ पे आपके जो एडमिशन रिजल्ट है उसको यहाँ पे जारी किया जा रहा है। अनुपलब्धता यानी उपलब्ध न होने के कारण के दृष्टिगोचर माननीय आयोग द्वारा, तो आयोग द्वारा माननीय आयोग द्वारा लिए गए निर्णय के अनुक्रम में अर्हता अभिलेख यानी जो आपके डीवी हैं परीक्षण के लिए लिखित परीक्षा में स्कोर के आधार पर मेरिट के अनुसार चिन्हित पुनरीक्षित कट ऑफ अंक के समान अंक प्राप्त करने वाले सभी अभ्यर्थियों को सम्मिलित करते हुए अनुसूचित जनजाति श्रेणी के, तो यहाँ पे जो कट ऑफ नीचे बताई जा रही है उसके बारे में बात की जा रही है, उसके अनुसार आपको लिया जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है अनुसूचित जनजाति श्रेणी हेतु वांछित, तो अनुसूचित जो जनजाति है उसमें कह रहा है कि वांछित यानी इन्हें 100 की जरूरत पड़ रही है, उसके अतिरिक्त यहाँ पर आप यहाँ पे 101 कैंडिडेट्स को ये बुला रहे हैं। 100 की अपेक्षा पे कितने 101 कैंडिडेट्स को बुला रहे हैं। स्वतंत्रता सेनानी की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर कहा गया है कि 200 की ये रिक्वायरमेंट समझते हैं, उसके सापेक्ष यहाँ पर आपको 207 कैंडिडेट्स को यहाँ पे बुलाया जा रहा है। यहीं पे अगर हम बात करेंगे तो भूतपूर्व सैनिक की बात करेंगे तो यहाँ पे 200 अतिरिक्त कैंडिडेट्स अभ्यर्थियों के सापेक्ष यहाँ पे 203 कैंडिडेट्स को यहाँ पे बुलाया जा रहा है। और महिलाओं के लिए आप देखेंगे तो 300 की यहाँ पे वांछित किया गया है, इन्होंने समझा कि 300 होने चाहिए, उसके सापेक्ष ये 300 आपके 31 महिलाओं कैंडिडेट्स का इन्होंने रिजल्ट जारी करा है। टोटल जो रिजल्ट आपका जारी हुआ है वो हुआ है 842 कैंडिडेट्स का। तो 842 कैंडिडेट्स का यहाँ पे रिजल्ट जारी किया गया है। अभ्यर्थियों के अनुपूरक सूची यानी चार प्रश्न में आपकी ये, ये पूरी सूची दी गई है एवं निम्नलिखित पुनरीक्षित कट ऑफ और ये जो कट ऑफ है वो आप माननीय आयोग के निर्णय दिनांक 20/11/2023 यानी आज के ही दिन ये निर्णय लिया गया है आयोग द्वारा, तो अनुमोदित किया जाता है, ऐसा अनुमोदित किया गया है, ऐसा दिया गया है। तो यहाँ पे आप कट ऑफ देख सकते हो। तो यहाँ पे जो आपका अनुसूचित जनजाति है उसकी जो कट ऑफ है वो आपकी यहाँ पर चौंसठ पॉइंट टू फाइव रखी गई है। और यहीं पे नेक्स्ट कट ऑफ देखेंगे तो स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित पदों के लिए यहाँ पर जो कट ऑफ है वो छियासठ पॉइंट टू फाइव रखी गई है। भूतपूर्व सैनिक के लिए आपका चौंसठ कट ऑफ रखी गई है और महिलाओं के लिए यहाँ पे जो कट ऑफ रखी गई है वो आपकी पचहत्तर कट ऑफ रखी गई है, यानी पचहत्तर मार्क्स पर महिलाएँ कैंडिडेट्स को यहाँ पे मौका दिया गया है। तो सभी पचहत्तर नंबर वाली महिलाएँ कैंडिडेट्स यहाँ पे अपना जो अ, अपना डीवी के लिए एडमिट कार्ड होगा वो आपका जारी किया जाएगा, सब कुछ आपका परिणाम आपको देखने के लिए मिलेगा। तो आप नीचे जाएंगे तो और देखिए यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है इसे भी पढ़ते जाइएगा और यहाँ पे रिजल्ट भी इसी सेक्शन इसी में है, ठीक है, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखिए लिखा हुआ है कि अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु अर्ह अभ्यर्थियों का उक्त परिणाम अंतिम चयन परिणाम नहीं है, ये अंतिम चयन परिणाम नहीं है, यानी ये फाइनल नहीं है। इतएव अर्हता अभिलेख यानी जो डीवी के लिए है उसके लिए ये घोषित किया जा रहा है। परिणाम में होने के आधार पर अंतिम चयन हेतु किसी प्रकार का दावा नहीं किया जाएगा इसमें। तो ये आपका जब आप डीवी करा लोगे उसके बाद आपका फाइनल लिस्ट में आएगा तभी आपका यहाँ पे होगा। चयन अभ्यर्थी अंतिम परिणाम अर्हता अभिलेख के उपरांत, देखिए लिखा हुआ जब डीवी हो जाएगा उसके उपरांत आपका घोषित किया जाएगा। फाइनल कट ऑफ उसमें आप आते हो या नहीं आते हो ये इसके उसके ऊपर आपका डिपेंड करेगा। तो लिखा हुआ उक्त अभिलेख उक्त उक्त अभ्यर्थियों का अर्हता अभिलेख परीक्षण यानी जो आपका डीवी होगा वो कब होगा, दो बारह दो हज़ार तेईस से चार बारह दो हज़ार तेईस तक आपका जो डीवी है वो आपका कराया जाएगा। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग तृतीय तल पिकअप भवन विभूतिखंड गोमती नगर लखनऊ में आयोजित किया जाना सुनिश्चित किया गया है, जिसके विस्तृत कार्यक्रम की सूचना पृथक से प्रकाशित कर दी जाएगी। तो आपको ये अलग से आपको और भी इसकी डिटेल में इंफॉर्मेशन दी जाएगी आयोग द्वारा, तो ये इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल जाएगी अगर आप हमारे चैनल से जुड़ जाओगे तो, ठीक है। अब यहाँ पर आप अपना रिजल्ट देख सकते हो, ठीक है। तो रिजल्ट के बारे में यहाँ पे देखिए बात की गई है, लिखा हुआ उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ, विज्ञापन संख्या एक परीक्षा अभिलेख दो हज़ार बाईस राजस्व लेखपाल। तो यहाँ पे देखिए बात करी गई है अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु चिन्हित अभ्यर्थियों की अनुपूरक सूची। तो ये आपकी अनुपूरक सूची है, जिसमें जो पहले बात की गई है वो आप देख सकते हो यहाँ पे श्रेणी दी गई है अनुसूचित जनजाति। तो अनुसूचित जनजाति के जो कैंडिडेट्स पास किए गए हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हो, उनकी ये लिस्ट दी गई है। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर श्रेणी स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित पदों के लिए जो आपके रिजल्ट जारी किए गए हैं उनके यहाँ पे यहाँ पे लिस्ट दी गई है, आप देख सकते हो उनकी। इसी के साथ साथ आपकी बात करें तो यहाँ पे फिर अगला दिया गया है, यहाँ पे चिन्हित अभ्यर्थियों की अनुपूरक सूची के बारे में बात की गई है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे पूरा लेखपाल <clears throat> तो यहाँ पे अपना देख लीजिए, चेक कर लीजिएगा, आप जितने भी कट ऑफ के अंतर्गत आ रहे हो वो अपना यहाँ पे चेक कर लीजिएगा। भूतपूर्व सैनिक वाली आपकी ये रही, ठीक है, भूतपूर्व सैनिक वाली ये रही, आप इसमें आप अपना चेक कर लीजिएगा। इसकी पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम पे डाल दूंगा, तो आप वहाँ से जाकर के इसे डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये सभी आपकी कट ऑफ्स दी गई हैं, जिन्हें महिलाओं की यहाँ पे कट ऑफ महिलाओं का देख सकते हो, यहाँ पे रिजल्ट आपका अनुक्रमांक के बेस पर आपका दिया गया है, आप यहाँ पे महिलाओं का देख सकते हो। इसी प्रकार से आपका सभी दिया गया, ये पूरा यहाँ पे ये आपका चार पेज की यहाँ पे पूरी आपकी पीडीएफ है। तो इसको मैं अपने टेलीग्राम पे डाल दूंगा, तो मैं टेलीग्राम में आप जाइएगा, वहाँ पे आप सर्च कर दीजिएगा बेसिक, Basictotopstudy, ठीक है, स्टडी, ये आप सर्च कर लीजिएगा और उसमें मेरा चैनल आ जाएगा। आ, सरस्वती जी का वहाँ पे फ़ोटो लगा हुआ है, तो आप उसको ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए, वहीं पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी आपको। ओके, तो आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी है ज़रूर से बताइएगा, अच्छी लगी हो तो ज़रूर से अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। Okay, thank you.